तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज के एक और नए वीडियो में। आज का जो वीडियो है वो रहने वाला है indian setup wars का first showcase video and the Indian setup wars season four is brought to you by ASRock India. अगर आपने अभी तक पार्ट नहीं लिया setup wars में और आप भी जीतना चाहते हैं इस तरह की कुछ कमाल की T shirts, hampers and goodies from the brand, make sure कि आपने पार्ट ले रखा है। पार्ट लेना कैसे है, बहुत ही आसान है। मैंने इससे पहले एक वीडियो डाला था डेडिकेटेड, जिसमें मैंने पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको गाइड करा है कि आपको कैसे पार्ट लेना है। बहुत ही ईजी स्टेप्स में फ्री एंट्रीज है, आप भी अपना सेटअप शोकेस कर सकते हैं, हम लोगों तक अपने सेटअप की फोटोज पहुंचा सकते हैं एंड उसमें से हर हफ्ते हम लोग तीन विनर सेलेक्ट करेंगे जिनको ब्रांड की तरफ से अमेजिंग मर्चेंडाइज एंड प्राइजेस दिए जाएंगे। अगर आप भी देखना चाहते हैं उस वीडियो को, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, वहां से जाकर उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं एंड आज ही अपनी एंट्री सबमिट कर सकते हैं। अब सेटअप्स की तरफ जाने से पहले आपको एक चीज बता दूं कि जो तीनों सेटअप आज की वीडियो में शो हो रहे हैं या जो फ्यूचर वीडियोस में भी शो होंगे उनमें किसी तरह की रैंकिंग्स नहीं है। मतलब कि ये तीनों सेटअप्स उन सेटअप्स में जो कि आपने भेजे हैं मुझे इस हफ्ते सबसे बेटर लगे एंड इसमें कोई फर्स्ट सेकंड थर्ड या कोई पोजीशंस नहीं है। तीनों ही सेटअप्स अपने अपने लेवल पर बहुत ही अच्छे हैं। तो चलिए जल्दी से नजर डाल लेंगे आज के हमारे कुछ कमाल के सेटअप्स के बारे में। तो सबसे पहले आइए नजर डालिए युवराज मेहता जी के सेटअप पर। बड़ा ही सिंपल सोबर सा गुड लुकिंग सा सेटअप इन्होंने बना रखा है। आर जी बी के नशे हर चीज में आपको दिख जाएंगे, कोई कमी पेशी नहीं छोड़ी गई है। पीसी स्पेक्स में ये यूज करते हैं एक Intel Core i five eleven four hundred F processor with sixteen G B RAM. अब आप सोच रहे होंगे यार इतना अच्छा प्रोसेसर है, सिक्सटीन जीबी रैम भी है, फिर पोटैटो में कैसे आ गया? तो यहाँ पर आ जाता है दोस्तों कमाल का शो स्टॉपर बेस्ट कार्ड जो कि है जी टी सिक्स टेन, जिसकी कृपा से इन्हें पोटैटो पीसी की कैटेगरी में स्थान दिया जाता है। ये सब इंस्टॉल्ड है जेब्रोनिक्स के एंट्री लेवल कैबिनेट में एंड जेब्रोनिक्स का ही ट्वेंटी फोर इंच का मॉनिटर ये यूज करते हैं। साथ ही साथ में एच पी का के वन हंड्रेड कीबोर्ड, इंटेक्स का एक basic R G B mouse and Red Gear का क्लोक गेमिंग हेडफोन ये यूज करते हैं। अब बारी आती है दोस्तों सेकंड सेटअप की, जो कि मेरा पर्सनल फेवरेट है इस लिस्ट में से, मुझे बहुत कमाल का लगा इनका सेटअप। तो यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं सुप्रोतिम खान जी के सेटअप की। इनका सेटअप देख के कोई भी ये बोल सकता है कि स्ट्रॉन्ग पीसी सेटअप बनाने के लिए भले ही आपको बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट चाहिए हो, बिल्कुल चाहिए होता है, बट मिनिमम इन्वेस्टमेंट में अगर आप अपने सेटअप को सुंदर बनाना चाहते हैं तो आपको आर्ट की जरूरत है, यानी कि कला की जरूरत है, और वो बिल्कुल इनके सेटअप को देखते ही आपको जो है भरोसा हो जाएगा कि ये चीज बिल्कुल सच है। सेटअप बड़ा ही अपीलिंग टू the आई लगता है विद this moon lamp. साथ ही में आपको ग्रीनरी के लिए थोड़े से प्लांट पॉट्स मिलते हैं, कुछ हेक्सागोनल वॉल पैनल्स मिलते हैं, साथ ही साथ में कुछ वॉल स्टिकर्स मिलते हैं, जिनमें से एक है eat game sleep and repeat वाला, बहुत कमाल का स्टिकर है। स्पेक्स में यूज करते हैं एक Core i five ten four hundred जो कि without graphics card, internal graphics जो उसके आई जी पी यू है उसी के साथ में अपने सिस्टम को चलाते हैं। सिक्सटीन जीबी रैम इस सिस्टम में यूज करते हैं। बाकी सभी पेरिफेरल्स जो इन्होंने लगा रखे हैं वो लोकल ब्रांड्स के ही हैं, बट the point is कि इनका सेटअप ओवरऑल बहुत ही सुंदर and appealing to the eye लगता है। अब चलते हैं गाइस अगले सेटअप की तरफ जो कि आता है अरसलन अली की तरफ से। अब अरसलन अली भाई का जो सेटअप है इसमें आपको कुछ खास आर जी बी एलिमेंट्स नहीं मिलेंगे एंड मेरा रिकमेंडेशन है कि अगर ये अपने मॉनिटर के पीछे एक छोटी सी आर जी बी स्ट्रिप ऐड कर देंगे तो इनके इस सेटअप का जो चार्म है वो थोड़ा सा और बढ़ जाएगा। फिलहाल बहुत ही सिंपल सा नॉन आर जी बी टाइप का सेटअप इनका है। अगर पीसी स्पेक्स की बात कर ले तो ये यूज करते हैं A M D Ryzen three thirty three hundred X processor which is paired with G T X ten fifty Ti। अब यहाँ पर कमाल की बात एक और है कि जो इनके दोनों रैम मॉड्यूल्स है ना वो अलग अलग ब्रांड्स के हैं। एक इन्होंने Corsair Vengeance L P X module लगा रखा है, दूसरा इन्होंने एक्सपीजी का डी सिक्सटी जी मॉड्यूल लगा रखा है। टोटल सोलह जीबी रैम इस सिस्टम में यूज करते हैं। इसके अलावा गीगाबाइट का C two hundred glass case use करते हैं, जो कि अपने टाइम में बड़ा ही सुपर हिट प्रोडक्ट था एंड बहुत बिका था जिस टाइम पर आया था। मॉनिटर इनका Acer Nitro V G two four zero Y S monitor है। रेड गियर का मानता कॉम्बो यूज करते हैं, साथ ही साथ में कॉस्मिक बाइट के G two zero five zero headphone से यूज करते हैं। So congratulations and my best wishes to all the winners जो कि आज के एपिसोड के हैं। मेक श्योर कि आपने जिस ईमेल से रजिस्टर किया था इस इवेंट के लिए, उसी ईमेल से हम लोग को अपने डिटेल्स जो है वो सेंड करें अपने प्राइजेस को क्लेम करने के लिए, तभी आपको उस पर जो आपके गिफ्ट्स हैं वो उस एड्रेस पर डिस्पैच कर दिए जाएंगे एंड बहुत ही जल्द आपको आपके प्राइजेस मिल जाएंगे। एंड अगर आप अभी तक सिर्फ बैठे हुए देख रहे हैं, अभी तक आपने रजिस्टर नहीं किया इवेंट के लिए, तो क्या कर रहे हैं? Entries are completely free, this is not a lucky draw event. आप अपना सेटअप शोकेस करेंगे, अगर आपका सेटअप अच्छा है you stand complete chances to win great prizes. तो इसीलिए आज ही नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से जाकर रजिस्टर कीजिए। एंड अगले एपिसोड में हम लोग मिलेंगे विद मिड लेवल सेटअप्स के साथ और उसके बाद में आएंगे अपने हाई रेंज या फिर मोटी पार्टी सेटअप्स के ऊपर। So make sure to hit the like button, video को साथ साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और सपोर्ट कीजिए इवेंट को पूरा पूरा। तो हम लोग मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल then cheers.